Welcome to total taste Niskiskitchen. आज हम बनाते हैं चने की सूखी सब्जी। उसके लिए हमने ये ब्लैक वाला चना ले लिया है। आप ब्लैक वाला या वाइट वाला कोई सा भी चना ले सकते हैं। और हमने इसको रात भर भिगो दिया था और ये देखिए ये कितना सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसको बॉईल करने के लिए रख देते हैं। हमने इसको कुकर में डालकर उसमें पानी डाल दिया और अब हम उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर इसको हाई फ्लेम पर रख देंगे। जब आपके चनों में चार से पाँच सीटी आ जाएं तब आपने उनको एक बर्तन में निकाल लेना है। ये देखिए हमारा चना बॉईल हो गया और सॉफ्ट भी हो गया है। अब उसके लिए हमने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता। अब हमने गैस पर एक पैन गर्म होने के लिए रख दिया है और अब हम उसमें दो छोटे चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। ऑयल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल की जगह रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तब हमने इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दिया और जब हमारा जीरा चटक जाएगा तब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। ये देखिए जीरा चटक चुका है। अब हमने इसमें लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची और तेज पत्ता डाल दिया है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब यह गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। ये देखिए यह गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हमने इसमें एक लाल मिर्च डाल दी है। अब हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालकर इसको मिला देंगे। आपने इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है, नहीं तो आपका मसाला जल जाएगा। अब हमने इसमें अपना बॉयल चना डाल दिया और उसको अच्छी तरह मिला लेंगे ताकि उसका मसाला हमारे चनों में मिक्स हो जाए। और हमने इसको चला लिया है। अब हम इसमें दो छोटे चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी डालने से चनों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और अब कसूरी मेथी को भी इसी में मिला देंगे। ये देखिए कसूरी मेथी डालने से इसका कलर भी अच्छा लग रहा है और यह खाने में भी अच्छा लगता है। अब हम इसमें नमक स्वाद अनुसार, याद रहे नमक हमने बॉईल करते टाइम भी डाला है, इसलिए आप नमक की मात्रा कम ही रखें। और नमक को मिलाने के बाद अब हम इसमें दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप डाल देंगे। केचप डालने से हमारा चना डिलीशियस भी लगता है और टैंगी भी लगता है और बच्चे इसको बेहद पसंद करते हैं। अब सॉस डालकर हम इसको दो से तीन मिनट तक मिला देंगे। और ये देखिए ये देखने में कितना चटपटा और मसालेदार लग रहा है और हमारा चना बनकर तैयार हो गया है। आप इसको बच्चे के tiffin में पूड़ी के साथ या पराठे के साथ दे सकते हैं। अगर आपको ये चना पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा दें।